हाई गाईज, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे मैं हूँ कंचन और आप सब के लिए लेके आई हूँ जीके के कुछ इंटरेस्टिंग और इंपोर्टेंट सवाल और उसके जवाब तो फ्रेंट्स वीडियो को एंट तक जरूर देखिएगा आपको जरूर कुछ न कुछ नए कोर्शन सीखने को मिलेंगे तो फ्रेंट्स चलिए हम लोग अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंट्स आज का हमारा फर्स्ट कोर्शन है भारत के किस राज्जे में गेहूं की खेती नहीं होती है इस question का right answer है अब हमारा next question है कौनसा जानवर अपनी जीब से सांस लेता है Option number E है मेढख, Option number B है मचली, Option number C है साप, Option number D है चीटी इस question का right answer है Option number C साप अब हमारा next question है एक उन्लू अपने सीर को कितनी डिगरी तक गुमा सकता है Option number E है 90 डिगरी तक, Option number B है 120 डिगरी तक, Option number C है 360 डिगरी तक, Option number D है 270 डिगरी तक इस question का right answer है Option number D 270 डिगरी तक अब हमारा next question है आकास में दिखाई देने वाला तारा का कितना रंग होता है Option number A है 3 रंग, Option number B है 2 रंग, Option number C है 5 डिगरी तक, Option number D है 7 रंग इस question का right answer है Option number A 3 रंग अब हमारा next question है हवाई जहाज में कितने इंजन होते है Option number A है 4 रंग, Option number B है 2 रंग, Option number C है 8 रंग, Option number D है 5 रंग इस question का right answer है Option number A 4 रंग, अब हमारा next question है भारत का कौन सा राज, कभी अंगरेजों का गुलाम नहीं बना Option number A है महाराष्ट, Option number B है गोवा, Option number C है दिल्ली, Option number D है मध्य प्रदेश इस question का right answer है Option number B गोवा अब हमारा next question है किस जीव की हड़ी सबसे मजबूत होती है Option number A है बंदर की हड़ी, Option number B है बिल्ली की हड़ी Option number C है कुट्टे की हड़ी, Option number D है बागी की हड़ी इस question का right answer है Option number D बागी की हड़ी अब हमारा next question है भारत का सबसे लंबा रेल्वे प्लेट फॉर्म कौन सा है Option number D है प्रयागराज, Option number B है गोरकपुर, Option number C है नई दिल्ली Option number D है वाड़ानासी इस question का right answer है Option number B गोरकपुर अब हमारा next question है सबसे छोटा ग्रह इन में से कौन है Option number E है मंगल, Option number B है सनी, Option number C है बूद, Option number D है नेप्चुन इस question का right answer है Option number C बूद, तो फ्रेंड्स अब हमारा next और last question है ताज महल में कूल कितने कमरे है Option number A है 110 कमरे, Option number B है 130 कमरे, Option number C है 120 कमरे, Option number D है 150 कमरे इस question का right answer है Option number C 120 कमरे, तो फ्रेंड्स अगर आपको ये क्लास थोड़ी से भी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर जरूर करें थैंक्यू फो वाचिंग, बाए बाए टेक क्यार